नमस्कार दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल हर सपना कुछ कहता है तो दोस्तों हमेशा की तैसर मैं श्वेता फिर से आपके सामने उपस्ते तो आपकी सपनों की समस्याओं का हल लेकर तो दोस्तों आज सपने की सीरीज में हमारा विश्य है सप दीखें सप्टनी की व्याक्या में आपसे मनवज्ञानिक रूप से अध्यात्मिक रूप से और एस्ट्रोलाजिकल दिन तीन और रूप से करना चाहूंगे तो सबसे पहले हम मनवज्ञानिक अर्थ लेते हैं कि जब हम सप्टनी में खुद को नाते वे देखते हैं तो यह सपना बताता है, जो हमारा सब conscious mind है, आप हमें जागरे तवस्था में जो भी negative thoughts है, negative elements हमारे life में चल रहे हैं उन खराब विचारों को मन से दूर करने का जो प्रयास होता है, जो हम जागरे तवस्था में जिस चीज़ के लिए प्रयास रत होते हैं उस tension को वो relieve करने का प्रयास सपनों के माधम से करता है इसके अलावा जो लोग spirituality के छेत्र में हैं या जो अध्यात्मिक साधनाय कर रहे हैं या meditation कर रहे हैं तो जब वो सपने में कुछ को नहाते बार बार देखते हैं कि आपको वह सुन्दरता को छोड़ कर जो अपनी मन की सुक्षिता है मतला मन को सुन्दर बनाने की और प्रयास करना चाहिए तभी आप इस अध्यात्म पत्में आगे सही धंक से बढ़ सकेंगे तो ये आपको इस spiritual awakening का सपना है कि आप अपने मन को कितना सुन्दर प्रकाश्वान बनाए कि आप अध्यात्निक जीवन के उनत्ति को प्राप्त कर सकें अब जो महिलाएं हैं जूकि उनके लिए नहाने का मतलब ज्यादतर महिलाओं के लिए नहाने का समय होता है तो जब महिलाएं सपने में खुद को नहाते वे देखती हैं तो ये सपना psychologically indicate करता है कि जो भी चाक्रतवस्ता में जो भी चीजें वो कर रही है उनको easily handle करना है शांती के साथ handle करना है आराम के साथ handle करना है ताकि कोई किसी भी चीज में कोई दिक्कत पैदा ना हो किसी भी चीज को फुलफिल करने में अब इसके बाद हम बात करेंगे astrological meaning के, तो यदि कोई भी जातक सपने में खुद को नहाते भी देखता है, बहते भी पानी में, बात्रूम में, साफ पानी में, दरिया में, नदी में, समुद्र में, तलाब में, या किसी जील के पानी में, या पवित्रे नदी के साफ पानी में खुद को नहाते भी देखता ह तो यह एक बहुत सुब सपना होता है, यह निकट भविश्य में जातक को किसी प्रसन्यतव या खुशी मिलने की और संकेत करता है, यदि आप सपने में खुद को बार बार साफ पानी में नहाते वे देखते हैं, तो यह निकट भविश्य में धन व्रती वस उत्तम स्वास्त क कि और भी संकेत करता है, लेकिन यदि उसके उलट, यदि सपने में आप बहुत गंदे पानी से नहा रहे हैं, तो यह जीवन में किसी परेशानी खासकर मानसिक तष्ट आने की और संकेत करता है, यदि सपने में आप खुद के पैर धुलते वे अपने आपको देखते हैं, तो यह सपना बताता है कि निकट धोईश में आप कुछ बड़ा या विशेश करने की एक्षा पालेवे हैं, और जल्द आपके वो एक्षा पूर्ण हो सकती है, तो दोस्तों आशा करती हूँ, आपको हमारी आज किती हुए जानकारी पसंद आई होगी, ऐसे ही रोचिक जा शेर वाशे करें तब तकी लिए दोस्तों, नमस्ताइब